प्यारे दर्शकगण, इस भक्तिमय कार्यक्रम में आप सभी का हम स्वागत करते हैं। आश्विन मास शुक्ल पक्ष की प्रथमी तिथि से लेकर नवमी तिथि तक, मतलब नौ दिनों के लिए हम माता की नवरात्रि महोत्सव मनाने वाले हैं और इस महोत्सव में माता के भक्तगण संलग्न होने वाले हैं, माता की आरती होने वाले, माता की कथा में हम भाग लेने वाले हैं। आइए माता के इस नवरात्रि के ऊपर हम चर्चा करते हैं, बात करते हैं माता की भक्ति के बारे में, माता की ममता के बारे में और माँ दुर्गा कौन है, उनके नौ रूप क्या क्या है। इस पर अधिक बात करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में आए हैं केश्वर बकोरी जी, आप है स्पिरिचुअल साइंटिस्ट और लाइफ कोच, और सहवानी शंभू जी, आप है चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट और आध्यात्म से जो स्पिरिचुअलिटी से जुड़ी हुई है। दोनों का मैं नमन करता हूँ। नमस्ते।
जय माता दी।
जय माता दी।
नमस्ते, जय माता दी।
मेरा सबसे पहला प्रश्न केश्वर जी आपसे, हम चित्र में देखते हैं माँ दुर्गा, माँ दुर्गा के अनेक रूप है और मन में खासतौर पे हमारे नौजवानों की ओर से यह प्रश्न जरूर आता है कि माँ दुर्गा के नौ रूप होती है, माँ दुर्गा के अनेक भुजाएं होती है, हाथों में अनेक शस्त्र अस्त्र होते हैं, अष्टभुजा जिसको कहते हैं, तो इस आइकोनोग्राफिक फीचर्स के पीछे कारण क्या है, एक्सप्लेनेशन क्या है, इस पर थोड़ा सा प्रकाश डालिए।
सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहूँगा कि किस ग्रंथ में ये सब कुछ आया है। उस ग्रंथ को कहते हैं देवी महात्मयम, एक अलग नाम है दुर्गा श्री सप्तशती पाठ, और ये एक दूसरे ग्रंथ में आता है जिसे कहते हैं देवी महापुराण। जैसे कि महाभारत ग्रंथ है और महाभारत ग्रंथ में एक भीष्म पर्व आता है और भीष्म पर्व में होता है भागवत गीता, उसी प्रकार देवी महापुराण में एक भाग आता है जिसको कहते हैं देवी महात्मयम, और देवी महात्म्यम के ग्यारहवें अध्याय में आता है ये श्लोक, सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। सृष्टि स्थिति विनाशानम शक्तिभूते सनातनी गुणशय गुणमये नारायणी नमोस्तुते।
और इसी में आता है शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वस्यार्थी हरे देवी नारायणी नमोस्तुते। इन सब श्लोकों में वर्णन किया गया है कि माँ के रूप, माँ का रूप कैसा है। माँ का रूप सबसे पहले तो वो सिंह सवारिणी है, माँ शेरा वाली है। और शेर क्या होता है? शेर जंगल का राजा होता है। शेर के पास शक्ति होती है, लेकिन किस तरह की शक्ति? एक कंट्रोल्ड शक्ति। माँ शेरा वाली है। माँ के एक हाथ में क्या है? माँ का रंग कैसा है? माँ का रंग लाल है और लाल प्रतीक है पैशन का। ये हमारी कर्म भूमि है, ये धरती हमारी कर्म भूमि है। हम यहाँ पर काम करने आए हैं और लोग हमें अपने काम के जरिए जानते हैं किस तरह से हम अपना काम करते हैं। और काम लाल रंग से जुड़ता है, पैशन। तो माँ का रंग लाल होता है। माँ के एक हाथ में शंख होता है। शंख का प्रतीक है कॉल फॉर ड्यूटी। जब कुरुक्षेत्र में युद्ध होने जा रहा था तो कृष्ण भगवान और अर्जुन ने अपना शंख बजाया। शंख है is call for duty. दूसरे हाथ में क्या देखते हैं? माँ के हाथ में त्रिशूल है। त्रिशूल का अर्थ है त्रिगुण, सतो, रजस और तमस। त्रिशूल का अर्थ है समय, काल, भूतकाल, भविष्यकाल, वर्तमान। माँ के हाथ में तीर है और जब हम तीर के बारे में सोचते हैं तो भगवान श्री राम जी आ जाते हैं। धर्म, राइटियसनेस। माँ के और हाथ में है एक लोटस। लोटस का अर्थ है डिटैचमेंट, कि आप इस संसार में रहो लेकिन डिटैच्ड रहो। इसको कहते हैं वैराग्य। माँ के दूसरे हाथ में देखते हैं चक्र है। चक्र का अर्थ है समय, काल। जब कृष्ण के उंगली से चक्र निकलता है तो अपना काम किए बिना नहीं लौटता है। चक्र, चक्र का एक और डायमेंशन है काल, टाइम, जो किसी के लिए भी नहीं रुकता है। हर एक के पास 24 घंटे होते हैं। वो कितना भी ऊंचे स्तर का हो या तो दरिद्र हो, for all people everyone has 24 hours per day. और आपको अपना जो भी कुछ करना है इन 24 घंटों के बीच ही करना होता है। यह है काल चक्र। माता के और हाथ में क्या है? वर मुद्रा है। वर मुद्रा बिल्कुल उसी प्रकार जैसे कृष्ण भगवान भगवद गीता में कहते हैं, सर्वधर्मां परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वः सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। उसी प्रकार माँ दुर्गा हमसे कहती हैं कि अगर तुम सत्य की राह पर चलोगे और मेरी शरण में आओगे तो मैं तुम्हारा उद्धार करूंगा। ऐसे ऐसी हर एक हर एक आइकोनोग्राफिकल फीचर माँ की हमें दर्शाते हैं कि किस तरह का जीवन हमें ले चलना चाहिए। न सिर्फ अस्त्र शस्त्र, माँ के सारे आभूषण जो होते हैं, माँ का चित्रण जो होता है, हमें दर्शाता है किस तरह के किस तरह का जीवन हमें ले चलना है जिससे कि हम धर्म के राह पर चल पाए।
इन आइकोनोग्राफिक फीचर्स के जरिए हम ये जान पा रहे हैं कि जिन देवी की पूजा हम करने वाले हैं वह देवी कौन है, करती क्या है और किस तरह से हमारी रक्षा कर सकती है। सहवाने जी, आपके लिए एक प्रश्न है कि इन नवरात्रि के दिनों में हम माँ के नौ रूप की उपासना करने वाले हैं, तो प्रश्न यह है कि माँ के नौ रूप किस किस प्रकार के रूप है और करती क्या है?
ये एक बहुत अच्छा प्रश्न है। उससे पूर्व नौ क्यों, दस क्यों नहीं या आठ क्यों नहीं?
बिल्कुल, हाँ।
क्योंकि आ, हमारी संस्कृति में, सनातन धर्म में तीन बार हम <clears throat> ओम से आरंभ करते हैं और अंत करते हैं तीन शांतियों से, शांति पाठ। तो तीन, जैसे कि अभी अभी केशवर जी ने बहुत सुंदरता से बोला कि हमारे जो आ, माता हैं, माताओं, उनके आभूषणों, उनके हर चिन्ह त्रिशूल है, तो त्रिशूल में तीन है। तीन मतलब भूत, भविष्य और वर्तमान, फिर तीन गुण है, तो तीन के तीन गुना ज्यादा होता है नौ। तो माँ के रूप जो नौ रात्रि हम मनाएंगे, अभी मना रहे हैं और मनाते आ रहे हैं कितने वर्ष से लेकर, तो ऐसे में हर रूप एक गुण का प्रतीक होता है। जैसे कि शैलपुत्री, वैसे बोलते हैं कि वो पर्वत की बेटी है, लेकिन उसका जो वेरी सटल अर्थात कि उनका शिखर, क्योंकि शैल बहुत ही ऊपर है, जो पर्वत होते हैं उनका शिखर, द पीक, द टॉप, तो ऐसे में जो पुत्री है वो शैल की, वो हमको सिखाती है कि कैसे हमें अपने विचारों को एक अलग लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस पर लेके जाए और ऐसे मायावी चीज़ें, टेम्पररी चीज़ें पर ध्यान थोड़ा कम करे और अपने आ, साधना को और बढ़ाए। तो ये शैलपुत्री। फिर द्वितीय आती है ब्रह्मचारिणी। वैसे तो हर व्यक्ति एक ब्रह्मचर्य रूप से ही जन्म लेते हैं, जैसे चार आश्रम होते हैं। प्रथम से शुरुआत करते हैं द सेलिबेसी, कि हम अपने क्षमता से, एफर्ट से, हार्ड वर्क से हम शिक्षा प्राप्त करेंगे। तो ब्रह्मचारिणी जो सबसे प्योर है। आगे बढ़ते हैं।
या, यहाँ पे मैं, मैं आपको रोकता हूँ क्योंकि आ, हमारे दर्शक जो हमें देख रहे हैं उन लोगों को के लिए एक गृह कार्य देता हूँ कि आप बता रहे हैं कि माता के नौ रूप के पीछे अर्थ क्या है।
हाँ जी, बिल्कुल।
थोड़ा सा आप लोग भी खोज कार्य कर लीजिएगा, सर्च कर लीजिएगा, ढूंढ लीजिएगा कि माता के रूप के पीछे अर्थ क्या है। लेकिन सहवानी जी, एक प्रश्न मन में उठ रहा है, क्योंकि आप एक साइकोलॉजिस्ट हैं।
हम्म, हाँ जी।
आजकल हम देखते हैं एक थोड़ा सा एक नया ट्रेंड चल रहा है, जैसे कि नवरात्रि आने वाली है तो इन दो दिनों के लिए हर एक दिन को एक रंग दिया जाता है। तो इसके पीछे आपके हिसाब से कारण क्या है? क्योंकि अगर हम ग्रंथ में जाएंगे ना तो देवी भागवत में लिखा गया है कि आपको यह रंग पहना है, पहनना चाहिए, ना तो स्कंद पुराण में लिखा गया, लेकिन फिर भी लोक मान्यता है, लोग अपना रहे हैं, तो इसके पीछे कोई ना कोई अच्छा कारण जरूर होगा।
अवश्य है।
तो आपके हिसाब से कारण क्या है और किस तरह से लोगों के लिए लाभ सिद्ध हो रहा है?
रंग हमें अच्छा क्यों लगता है? किसी को लाल पसंद है, किसी को नीला पसंद है, किसी को हरा पसंद है। ये एक इच्छा है जो हमको प्रिय लगता है। और वैसे में रंग उससे ऊपर जाना चाहिए हमारे भावनाओं पर, हमारी आस्था पर, हमारे विश्वास पर और हमारी भक्ति पर। जैसे केशवर जी ने बहुत सुंदरता से बोला कि आ, चाहे कौन सा भी रंग हो, हमारा विश्वास अटल रहना चाहिए। लेकिन रंग क्यों? वैसे में हमारे जो शरीर, हमारे शरीर में, हमारे अ, अस्तित्व में सात सेंटर पॉइंट्स ऑफ एनर्जीज है, चक्रस, और हर चक्र की एक रंग होती है और उस रंग इंद्रधनुष से बहुत मिलता जुलता है। तो वैसे में जैसे हम शुरुआत करना चाहिए प्री प्राइमरी से लेकर फिर आगे बढ़ेंगे हमारी शिक्षा में, तो उसी प्रकार इन स्पिरिचुअलिटी कहीं कहीं ना कहीं शुरुआत करना चाहिए, फिर धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे। तो ये रंग उसी प्रतीक के रूप है। हम शुरू करते हैं लाल से, क्योंकि जो मूलाधार चक्र है वो लाल है। फिर आगे बढ़ते हैं, it's similar to the rainbow colours. लाल के बाद आता है ऑरेंज, सारंगी। जो सारंगी है और भी जैसे पैशन है लाल, ऑरेंज थोड़ा उससे ज्यादा एनर्जेटिक। फिर आता है येलो, पीला। पीला यानी कि हम थोड़ा उससे एक्टिविटीज से, एनर्जेटिक से उभरे और एक स्थिरता आ जाता है क्योंकि हमने एक्टिविटीज कर लिए। फिर आगे बढ़ते हैं हरा, ग्रीन। जब ग्रीन आता है तो हरियाली, प्रकृति, प्रकृति से जुड़े रहना। और आगे बढ़ते हैं आता है नीला। नीला बहुत हृदय से जुड़ा हुआ है। वैसे तो हृदय लाल है, लेकिन जो रंग उससे जुड़ा है वो नीला है।
मतलब हर एक रंग के पीछे एक अर्थ होता है जो हमारे मन को प्रभावित करता है, हमारे व्यवहार को प्रभावित करता है।
और बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी।
केशवर जी, रंग से जुड़ा हुआ एक प्रश्न समाज में हम देख रहे हैं कि जैसे सहवानी जी ने कहा कि रंग से जुड़ी हुई देवी है, आज कौन सा रंग पहना है, हमको यह रंग पहनना है, मतलब हम उस देवी के आकार, उनके व्यवहार को अपना रहे हैं। यहाँ पे प्रश्न उठता है, क्या रंग को प्रधानता देनी चाहिए या फिर भक्ति को प्रधानता देनी चाहिए?
नवरात्रि के दौरान तो हमें तीन चीजों पर ध्यान देना है। एक तो है आहार, दूसरा है विचार और तीसरा है व्यवहार। आहार यानी नवरात्रि के दिन के दिन हम किस तरह का खान पान लेंगे, नवरात्रि के दौरान किस तरह के विचार हमारे मन में आएंगे, और तीसरा है व्यवहार। अब व्यवहार में हमारा पहनावा भी आता है, किस रंग का पहनेंगे, किस तरह का पहनेंगे, किस तरह से अपने शरीर को ढापेंगे और किस स्वभाव से हम जाएंगे पूजा में। ये नहीं कि रात को हमें कथा में जाना है तो दिन भर हम जो भी चाहें कुछ कर सके, नहीं, हमें अपने व्यवहार को उसके अनुकूल ले जाना चाहिए। रंग इसमें एक, एक, एक रोल प्ले करता है, हमारा पहनावा एक रोल प्ले करता है और किस तरह से लोग इससे प्रभावित होते हैं। जब आप काम पर जाते हैं तो इस तरह की साड़ी पहनते हैं, इस तरह का कुर्ता पहनते हैं, तो लोग आपसे आकृष्ट होते हैं और वे भी प्रभावित होकर, इंस्पायर होकर सोचते हैं कि हम भी जाएंगे।
एक अवेयरनेस क्रिएट करता है,
एक कलेक्टिव आने अवेयरनेस आता है जिसके जरिए कि चारों ओर एक वातावरण, एक, एक देवीमय वातावरण छा जाता है, जिससे कि सभी लोग इस नवरात्रि के दौरान आकृष्ट होते हैं।
यानी कि अ, रंग सहायक सिद्ध होता है, लेकिन हमको अपने व्यवहार को रंगना है।
भक्ति is a main, कि भक्ति को नहीं भूलने हैं। उसके उपरांत आप जो भी रंग लगाएं कोई बात नहीं है, जब तक कि, कि आपका मन, आपका ध्यान, आपकी भक्ति मां पर केंद्रित है, सब जायज।
देवी भागवत में प्रवेश करते हैं। देवी भागवत में जहाँ पे सूत जी अनेक ऋषियों को उपदेश दे रहे हैं माँ के बारे में, तो उन, उन उपदेशों में एक बात आती है कि माँ के रूप कैसे है, माँ के गुण कैसे है। और सूत जी कहते हैं कि माँ जो है वह सत्व है, रजस है, तमस है, वह महाकाली है, महा सरस्वती है, महालक्ष्मी है। इन तीनों गुणों के बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालिए।
देवी महाभग, देवी भागवत महापुराण के प्रसंग में जहां पर मेधा ऋषि राजा सुरथ और समाधि को बता रहे हैं किन किन रूपों में माता प्रकट होती हैं, बताते हैं कि तीन पहले दिन में जिस तरह से पूजा होती है, तीन पहले दिन में माता को महाकाली रूप में पूजा जाता है। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, चौथे, पांचवें और छठे दिन पर माता को महालक्ष्मी रूप में पूजा जाता है और तीन अंतिम दिनों में माता को महासरस्वती रूप में पूजा जाता है। और इसके उपरांत दसवें दिन पर दशहरा मनाया जाता है, ये बाद में आता है।
लेकिन सवाल मैं आपसे करूंगा कि साल 2010 में ये मकान, ये बिल्डिंग, ये एमबीसी की बिल्डिंग नहीं थी। इससे पहले जितना भी कुछ था इस इस बिल्डिंग में कहां पर था? यहीं पर थे, लेकिन बिखरे हुए थे।
हम्म।
उन सब से ये बिल्डिंग बनाना था। तो सबसे पहले आपको किस चीज की आवश्यकता पड़ती है? सबसे पहले आपको ज्ञान की आवश्यकता पड़ती है। इसलिए इस पूरे संसार को बनाने के लिए ब्रह्मा जी जब बनाते हैं तो उन, उनके पास ज्ञान होना जरूरी है। और ब्रह्मा जी के साथ कौन होती है?
माँ सरस्वती।
माता सरस्वती।
हम्म।
सृष्टि के लिए ज्ञान होना जरूरी है, इसीलिए सबसे पहले हम माता सरस्वती। लेकिन एक और सवाल मैं पूछूंगा, मान लीजिए कि आपका एक, आपकी एक जमीन है जो बहुत सालों से उस पर आपने रोपाई नहीं की है, बहुत सालों से आपने उस जमीन पर रोपाई नहीं की है, तो वो जमीन कैसा होता है? वो उस जमीन में पेड़ पौधे पिकोलुलु जिसे कहते हैं, हर प्रकार के बोल्डर्स, पत्थर होते हैं। अब अगर आपको जमीन पर रोपाई करनी है तो वह आप एक ग्रात, जिसे ग्रात कहते हैं, उसे लेकर उसकी सफाई कर सकते हैं? नहीं कर पाएंगे। उस जमीन को साफ करने के लिए you need a bulldozer, bulldozer सफाई। हम कितने सालों से ऐसे ही अवगुण अपने शरीर में, अपने मन में भरे भरते आ रहे हैं, उसकी सफाई करने के लिए बस महाकाली ही आ सकती है। वो बुलडोजर जो आएगी और काटेगी सब कुछ और फेंकेगी, वो है। इसीलिए हम पहले पहले दूसरे और तीसरे दिन को महाकाली की पूजा करते हैं।
और उनका गुण है तमस।
तमस, काला।
हम्म।
अब जब सफाई हो गई, अगर आप उसी जमीन को ऐसे ही छोड़ देंगे तो वो सब कुछ वापस आ जाएंगे, हाँ कि नहीं?
हम्म।
हाँ। इसीलिए चौथे, पांचवें और छठे दिन को हम माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं। क्यों? क्योंकि माता लक्ष्मी सभी सद्गुणों की देवी हैं, अच्छे गुणों की देवी हैं, गुड क्वालिटीज की देवी हैं। तो हम इन तीन दिनों में माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं जिसके सभी सद्गुण हम में आ सके। और फिर अंतिम दिनों में हम माता सरस्वती, जब ये सब सफाई हो गई, अच्छे गुण आ गए, तब ज्ञान आ पाता है। तब हम माता सरस्वती की पूजा करते हैं जिससे कि हमें सद्बुद्धि मिले, जिससे कि हम अच्छे ज्ञान अपने आप में डालें और वहां तक पहुंच पाए जहां हम सभी अवगुणों पर विजय प्राप्त करते हैं। और इसी को कहते हैं दशहरा।
माता के तीन रूप महालक्ष्मी, महासरस्वती, महाकाली और उनके गुण रजस, तमस और सत्व। लेकिन आज 2022 जहाँ पे टेक्नोलॉजी का बोलबाला है, मॉडर्न टाइम, मॉडर्न वर्ल्ड, इस मॉडर्न वर्ल्ड में यह तीन गुण का क्या स्थान है, हम किस तरह से अपने जीवन में देख पाएंगे और किस तरह से इन गुणों से हम अपने जीवन का उद्धार कर पाएंगे? साहिबानी जी, आपसे यह प्रश्न।
तीन गुण से ही ये सृष्टि चलती है। तीन गुण नहीं होंगे तो सृष्टि का जो द रुआज वो नहीं होगा, क्योंकि संसार में दो अ, बहुत प्राथमिक एलिमेंट्स है, एस्पेक्ट्स है। एक है जो मायावी है, प्रकृति, इट्स मायावी, और दूसरा है ब्रह्मन जो परमानेंट है, जो बदलता नहीं है, स्थिर है। तो प्रकृति में ये तीन गुण आते हैं, क्योंकि ब्रह्मन तो इन तीन गुणों से परे है। अब जो तीन गुण है वो क्या है? तमस। सबसे पहले हम तमस को लेंगे। तमस से क्या होती है, क्यों आवश्यक है तमस? तमस से हम नींद कर पाते हैं। नींद एक तम, तामसिक अवस्था है, क्योंकि अभी कोई कार्य नहीं है, कोई एक्टिविटी नहीं है, हमारे अ, यहाँ एनर्जी कम है, तो हमें शरीर को आराम देना है, हर ऑर्गन्स को पूरी तरह से विश्राम देना है, क्योंकि फिर कल वापस से दिन को शुरुआत दिन की शुरुआत करेंगे। तो ऐसे में यदि तमोगुण हद से बढ़ जाए, बोलते हैं ना मॉडरेशन सब कुछ में, तो जब वो मॉडरेशन नहीं है, ज़्यादा तमोगुण आते हैं, तो उसमें क्या आता है? आलस्य और सुस्ती, लेजीनेस एंड लेथार्जी। होता है जीवन में थोड़ा बहुत हम आलसी होते हैं, कुछ नहीं करना चाहते। यदि धीरे धीरे उसमें और पड़ जाएंगे, जैसे एक दलदल में फंसते जा रहे हैं, तो वो एक आदतन शिथिलता में परिवर्तन हो जाता है। It's an habitual procrastination. टालते रहते हैं, कल करेंगे, कल करेंगे, तो कल कल कभी नहीं आएगा, क्योंकि कल बहुत दूर होता है। आज करना है तो अभी करना है। बोलते हैं ना, जो करना चाहे सो आज करे, और जो आज करना चाहे सो अब।
जो आप कह रहे हैं ना, कहीं ना कहीं हम अपने जीवन में इन सब चीज़ों को देख रहे हैं।
हाँ जी।
<laughs>
<laughs> बिल्कुल। तो ऐसे यदि और भी प्रोक्रेस्टिनेशन आ जाए तो लोग इस अ, रुचि नहीं होती, इंटरेस्ट वो कम होता जा रहा है और व्यक्ति डिप्रेशन में पड़ सकता है। तो तमोगुण का एक मॉडरेट यूजेज जो इस्तेमाल करते हैं वो बस नींद से होता है, या पावर नैप। हम बहुत थक चुके हैं तो एक पावर नैप लें, जैसे बोलते हैं sharpening the soul the soul. तो पाँच मिनट या दस मिनट थोड़ा आराम करें, फिर वापस से हम अपने जीवन को आगे बढ़े। फिर क्यों? क्योंकि अभी रिसर्चर्स ने ये स्टडी किया है कि अमेरिका में 20 प्रतिशत जनसंख्या सो 44.3 मिलियन पीपल वो डिप्रेशन से ग्रसित है और वो डिप्रेशन डिप्रेशन से सफ़र करते हैं, वो जाते हैं काउंसलिंग करने के लिए। और ये डिप्रेशन क्या है? एक मन स्थिति है। वैसे नहीं कि हमको आ, कैंसर हुआ या एक जुकाम आ गया तो हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं और तुरंत मतलब दवाई के साथ अभी टेक्नोलॉजी के साथ कितना कुछ बढ़ रहा है, लेकिन ये डिप्रेशन तमोगुण से आता है। जब तमोगुण बैलेंस हो, जैसे कि ज़्यादा शक्कर खाने से मधुमेह आ जाता है, ज़्यादा oily foods, fast food, cholesterol आ जाता है, तो ऐसे ज़्यादा तमोगुण वो आ, उस ओर लेके जाएगा। और यदि बहुत सारा तमोगुण डिप्रेशन के और भी आगे जाएंगे तो सुसाइडल टेंडेंसीज भी आ सकते हैं।
म- कहने का अर्थ है कि हमारे जीवन में इन स- तीनों गुणों को बैलेंस संतुलित करना चाहिए।
बैलेंस, बिल्कुल, बिल्कुल।
तमोगुण मतलब नींद के रूप में उनको अपना सकते हैं, रजस
अपना सकते हैं विश्राम के रूप में, आराम, ध्यान के रूप में, थोड़ा मतलब कोई विचार नहीं उतना, आ, कोई कार्य नहीं उतना, बस एक पॉज करें जीवन में, पॉजिंग। फिर आता है रजोगुण। तो रजोगुण का अर्थ यदि हम बात कर पा रहे हैं, बैठ रहे हैं, चल पा रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, तो इसका मतलब है हम एक्टिव है। तो ये एक्टिविटी ही रजोगुण है। यदि रजोगुण ना हो तो हम बस ऐसे ही लेथार्जिक बन जाएंगे। तो तमोगुण से यदि और नियंत्रण में ना हो तो क्या होता है, हम शांति से नहीं बैठ पाएंगे। लोग ऐसे पेन से खिच खिच करते हैं या ऐसे पैर हिलाते हैं या हर समय विचलित रहते हैं, अस्थिरता, वो स्टेबल नहीं है, इधर उधर वो देखेंगे। तो ये अस्थिरता रजोगुण के हद से बाहर जाने वाले ये है। इनपेशेंस, हम हमारे में अधीरता नहीं, हम अधीर है, हम पेशेंट नहीं है, सब सबूरी नहीं रख सकते, तो ये है। और उससे बढ़ के हम चिड़चिड़ापन पर आ सकते हैं, इरिटेबिलिटी, थोड़ा बहुत मतलब कुछ है तो नहीं, लेकिन एक छोटी सी बात हम बात का बतंगड़ बन जा बनाते हैं।
और यहाँ पे हमारी घड़ी रजोगुण से प्रभावित होकर हमको बता रही है कि समय समाप्त हो रहा है।
<laughs> समय, अच्छा, तो हम बढ़ते हैं। यदि हम रजोगुण को बैलेंस करेंगे तो हम एक्टिव कर पाए, मतलब हम एक्टिव रहेंगे। अब सतोगुण, जब हम ध्यान करते हैं, मतलब हम आ, इस दुनिया में है, लेकिन हमारी जो बाहरी चीज़ हमको विचलित नहीं करता, डिस्टर्ब नहीं करता, हमारा मन बस शांत है, इट्स प्योरिटी, शाश्वत, ये है सतोगुण। तो जीवन में इन तीन गुणों बहुत आवश्यक है कि हम अपने जीवन को कैसे संतुलित रूप से बिताएं।
केशर जी, एक आखिरी प्रश्न आपसे, क्या अ, इन नौ रात्रियों के दौरान, माँ के नौ रात्रियों के दौरान हम कह सकते हैं कि हम महिला वुमेन एम्पावरमेंट को हम मना रहे हैं इन नवरात्रियों के दौरान?
एक शब्द जो आता है आज के इस आधुनिक ज़माने में वो है मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग सिर्फ कंप्यूटर पर नहीं होता है, मल्टीटास्किंग रोज के जीवन के दौर में होता है और ये महिलाएं करती हैं। महिलाएं घर भी संभालती हैं, महिलाएं काम भी करती हैं, महिलाएं बच्चों को भी संभालती हैं और अगर आप मंदिरों में जाएंगे तो सबसे ज़्यादा महिलाएं दिखती हैं। सो मल्टीटास्किंग, अगर नवरात्रि के दौरान आप इतनी महिलाओं को देख पा रहे हैं, इसको कहते हैं एम्पावरमेंट, नारी सशक्तिकरण। और हमें भरपूर अपना सहयोग देना है जिससे कि हमारे देश की नारियां और भी शक्तिशाली बने। गांधी जी ने कहा है, you educate a woman, you educate a generation. जितना ज्यादा हम नारियों को शक्तिशाली बनाएंगे, उन्हें शिक्षा देंगे, उन्हें आगे बढ़ाएंगे, उतना ही ज्यादा हमारा देश, हमारी जनता, हमारा समाज आगे बढ़ेगा। और नवरात्रि में, नवरात्रि का उद्देश्य यही है कि हम, हम सभी नारियों को उनके सही स्वरूप, उनके पावर को उनके सामने रखें और बताएं कि देखो तुम ये प्राप्त कर सकती हो, तुम ये बन सकती हो, अपने देश के लिए, अप-, अपने परिवार के लिए इतना कुछ कर सकती हो। नवरात्रि से बेहतर मौका और नहीं हो सकता।
यहाँ पे कार्यक्रम के अंत तक आ गए हैं। आप दोनों की नवरात्रि मंगलमय हो। माँ दुर्गा, माँ के तीनों रूप के आशीर्वाद हम पर सदा बने रही है। सहवानी जी, केश्वर जी, इन सब जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। नमस्कार,
बहुत धन्यवाद।
जय माता दी।
जय माता दी।
जय माता दी।
दर्शकगण, आप लोगों से कहेंगे कि आप लोगों की नवरात्रि मंगलमय हो और माँ का आशीर्वाद आप पर सदा बनी रहे। हाँ, कपड़ों को रंग कर हम अपने व्यवहार को भी रंगें, ताकि व्यवहार के साथ, कपड़ों के साथ, रंग के साथ हम माता को प्राप्त कर सकें। जय माता दी।